हालो फ्रेंज कैसे आप पूरा यकीन है मुझे कि आप अपने जगापर सुरक्षित होंगे स्वस्त होंगे आज इस बिजनस के बारे में आपसे बात करने वाली हूं वह बिजनस काफी चट पटा है तो आप इस बिजनस को स्टार्ट कर सकते हैं बहुत ही कम लागत में लेकिन वीजियो को अन तक देखेगा पसंद आये तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब का बटन दबाएए और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा कि आपको हमारे वीजियो कैसे लग रहे हैं बैल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाईएगा तो आज इस बिजनस को ल खिला दो और उसके बाद जो डिमांड्स होती हैं मीठा थोड़ा कम डालिएगा तीखा जादा कीजिएगा वैसे मुझे परस्नली पीखा जादा पसंद है तो चलिए आज इस बिजनस की बात करते हैं और आप भी बताईएगा कि आपको गूल कप्पे किस तरह के पसंद है तो देखे पुरा वीडियो और साथ ही साथ अपने आइडियास हमासा जरूर शेयर कीजिए आप भारत के किसी भी क्षित्र में आसानी से इस बिजनस को शिरू कर सकते हैं किसी लाइसेंस या फिर दूसरी कानूनी चीज़ों की जानकारी होना भी अवश्यक नहीं है साथ ही इसमें खासा मुनाफ़ा भी कमाया जा सकता है आईए अब हम जानते हैं कि हम पानी पूरी विवसाए एवं चार्ट मसाला व्यपार में किस तरीके से आप भी अपनी एक स्टॉल लगा कर मुनाफ़ा कमा सकते हैं पानी पूरी बनाने के लिए आपको आजे की अवश्यकता होगी जिसे समाने भाषा में मैदा बोला जाता है साथ ही आपको थोड़े बहुत पानी की जरूरत होगी ये कच्चा माल आपको मार्केट में किसी भी स्थान में मिल जाएगा यदि आप अपने स्टॉल को एक ब्रांच के रूप में शुरू करना चाते हैं तो आप होलसेल मार्केट से भी इन समानों को एक साथ खरीच सकते हैं पानी पूरी बनाने के लिए आवश्यक मशीन पानी पूरी बनाने के लिए एक मशीन के अवश्यकता होती है जिसे पानेपूरी मशीन बोला जाता है इसमें मुख्यताय दो मशीने काम मिलाई जाती है एक मशीन जो की आटे या फिर मैदे को मिलाकर गुंधने के काम आती है और दूसरी मशीन इस सम मिले हुए मैदे की सहायता से पानेपूरी बनाती है जो की सूखे और कड़क गोल मैदा की बनी हुई एक आकरिती होती है जो की बेस्वात होती है मारकेट में आपको एक मशीन आराम से 30,000 रुपे तक के निवेश पर मिल जाएगी और यदि आप दोरों मशीने एक साथ खरीदना चाहते हैं तो आपको 70,000 रुपे तका निवेश करना होगा इस मशीन को आप होलसेलर या फिर किसी रिटेलर की साहयता से खरीद सकते हैं या फिर आप इसे बनाने वाले मैनुफेक्शनर से भी संपर्क कर सकते हैं इसके रावा कई लोग पर ये वेबसाइट जैसे की इंडिया मार्ट मशीन फॉर वेल्यू इत्यादी की साहयता से ऑनलाइन भी इसे खरीदा जा सकता है कितने निवेश की होगी अवशकता यदि आप अपनी वेबसाइट को छोटे स्तर पर शिरू करना चाहते हैं और एक मिक्सिंग मशीन और पाने पूरी बनाने वाली मशीन खरीद कर इस वेबसाइट की शिरुवात करना चाहते हैं तो आपको लगबग 70,000 रुपे का खर्चाएगा साथी आपको अपनी एक स्टॉल भी खरीदनी होगी जिसे या तो आप पहियों की सहायता से एक स्थान से दूसरे स्थान पर चला सकते हैं या फिर आप अपनी एक स्थाई रहने वाली स्टॉल भी खरीद सकते हैं एक लाख रुपए तक के निवेश में इस वेविसाय को आसानी से बढ़ा किया जा सकता है वैसे तो मुनाफ़ा आपके यहां आने वाले ग्राकों की संख्यापन निर्फ़ करेगा आप जितने अधि ग्राकों को आकर्शित कर पाएंगे उतना ही मुनाफ़ा कमा पाएंगे एक घंटे के काम में लगभख 300 रुपए तक की पाने पुरी बेच पाएंगे और यदि आप दिन में 7-8 घंटे तक अपनी स्टॉल पर काम करते हैं तो आप आसानी से 1500 रुपए तक का सामान बेच पाएंगे इनमें से 500 रुपए तक का खर्च निकालने पर आप आसानी से 1000 रुपए का मुनाफ़ा कर सकते हैं इस प्रकार आप महीने में आसानी से 30,000 का मुनाफ़ा कर सकते हैं जो कि एक लाग के निवेश पर बहुत अच्छा मुनाफ़ा माना जाएगा. आईए जानते हैं कैसे बनती है पानी पूरी. पहला स्टेक, सबसे पहले आपको मैदा या फिर अपने आटे को मिक्सर मशीन में डालना होता है. इसमें आप उतनी ही मात्रा का आटा डाले या मैदा डाले जितनी मात्रा में आपको पानी पूरी बनानी है. इसके बाद आप उस मशीन को शुरू करें और उसमें आवशकता अनुसार थोड़ा बहुत पानी गी डालें. ये मशीन पानी और मैदे को अच्छे से मिक्स कर देगी दूसरा स्टेक इसके बाद आप इस मिक्स किये हुए पेस्ट को निकाल कर पानी पूरी बनाने वाली मशीन में डाले जो की पानी पूरी को गोल्ड डिजाइन प्रदान करती है फिर आप इनको तेल की सहायता से तल ले इस प्रकार आपके पास जो पूरी बनकर तयार होगी इसे आप मार्केट में बेट सकते हैं एक किलो मैदे की सहायता से आप इस मशीन के द्वारा असानी से सौ पानी पूरी बना सकते हैं और ये मशीन एक घंटे में लगब 5,000 पानी पूरी बना सकती है जिनके लिए आपक स्टेप तीर इसमें आप अलग से एक पानी की बड़ी टंकी या फिर बरतन में पानी के साथ मसाले और कुछ चीज़े मिलाएं और उस पानी को एकदम चटपटा बनाले स्टेप चार आप अपने पास से रखे हुए किसी बरतन में आलू टमाटर प्याज और दूसरी प्रकार के मसालों को मिलाकर एक पेस्ट बनाएं जिसे उस पूरी को फोड़ कर उसके अंदर भरना रहता है और उस पूरी को पानी में डुबो कर उसमें पानी भर कर लोगों को सर्व करना होता है ये सब काम करने के लिए आपको 10-15 स्क्वेर फीट तक की जगा क्या विशक्ता होग क्योंकि इन मशीन को लगाने के लिए बहुत ही कम जगा चाहिए यदि आप इस विवसाय को बड़े स्थर पर शुरू करना चाहते हैं तो आप और अधिक मशीने खरीच सकते हैं और अपने अंतरगत दूसरे करमचारियं को काम पर लगा सकते हैं इस विवसाय में आपको किंद्र सरकार से किसी लाइसेंस लेनी के अवशक्ता नहीं है परन्तु कुछ राज्यों ने राज्यस्तर पर एक फूड लाइसेंस की विवस्ता कर रखी है आपके राज्ये के अनुसार आपको उस प्रकार का लाइसेंस लेना होगा इसके लाबा भी आपको पानेपूरी बनाने का तरीका बता सकता है या फिर आप उससे थोड़ी बहुत रिक्वेस्ट करके ये तरीका सीखें इसके अलावा आप किसी बड़े पानेपूरी स्टॉल पर कुछ समय तक काम करके वहाँ पर काम कर रहें दूसरे लोगों से इस तरह की स्किल्स सीख सकते हैं उसके बाद आप अपना खुद का स्टॉल लगाकर पानेपूरी और चार्ट पेच कर मुनाफ़ा कमा सकते हैं इन सब बातों के अलावा आपको कुछ और बातों का भी खयाल रखना है इसलिए आपके शहर में कोई ऐसा ही स्थान डूंडे जहां भीड़ भी अधिको परन्तु कॉंपुटिशन कम हो हाला कि आपको एक या दो दिन का समय लग सकता है परन्तु एक बार ऐसे स्थान पर स्टॉल लगाने पर ग्राफों को अच्छी सिवा प्रदान करके उनका विश्वास जीतने के बाद आप आसानी से इस खेतर बड़े विपारी बन सकते हैं एक बार आप खुद अपने स्टॉल से मुनाफ़ा कमाने के बाद इस तरह की दूसरी स्टॉल भी लगवा सकते हैं जहां पर आप किसी करमचारी को काम दे सकते हैं जैसे कि आपके पास पहले से ही मशीन लाई हुई है और उस मशीन से ही आप बहुत सारे गोलगप्पे बना सकते हैं इसलिए आपको बहुत कम निवेश्टी आविशकता होंगी जिसमें आप अपनी नई स्टॉल खरीद सकेंगे तो ऐसे शुरू कर सकते हैं आप गोलगप्पे और चार्ट का बिजनस और साथ ही साथ मैं जरूर आपको बताना चाहूंगी कि जो भी बिजनस आप शुरू करते हैं क्योंकि हम लोग ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जुसमें हाइजीन बहुत मैंटेन करना है तो कोशिच कीजिएगा हाइजीन मैंटेन कीजिए करता है